अब यहाँ अर्जुन का एक महत्वपूर्ण सवाल है और अर्जुन प्रश्न पूछता है कि हे प्रभु, मनुष्य किससे प्रेरित होकर पाप का आचरण करते हैं? तो भगवान बहुत सुंदर बात यहाँ जवाब में इतनी सटीक और सिंपल शब्द में कहते हैं, रजोगुण से उत्पन्न काम और क्रोध अग्नि के समान है, जो राग द्वेष के पूरक है। ये ज्ञानियों के निरंतर बैरी है। काम से ज्ञान ढका हुआ है। मन, बुद्धि और इंद्रियाँ इसके वास स्थान है। कितने सुंदर बात कही कि रजोगुण से उत्पन्न काम और क्रोध, राग द्वेष जिसके पूरक, ज्ञानियों के निरंतर बैरी, और ये रहते कहाँ है? तो मन, बुद्धि और इंद्रिय इसके वास स्थान है। इसलिए अर्जुन, तू पहले इंद्रियों को संयत कर, उसको संयम में लाओ, क्योंकि यह हृदय देश की अंतर जगत की लड़ाई है। जो इंद्रियों को वश में करता है वह ज्ञान विज्ञान से पाप का नाश कर देता है। इस अंतर्देश की लड़ाई में इंद्रियों की बहुत बड़ी भूमिका है, जो मनुष्य के मन को भटकाते हैं, विचलित कर देते हैं। इसलिए परमात्मा उसे कहते हैं कि ये इंद्रियों को सबसे पहले संयम में लाओ, उसको वश में करो। और वो भी कैसे वश में करना है? ज्ञान विज्ञान से। विज्ञान माना लॉजिक, विवेक, यानी ज्ञान, समझ, समझ और विवेक के साथ इसको संयम में लाओ, तब तुम पाप कर्मों को नाश कर सकोगे। इसीलिए मनुष्य किससे प्रेरित होकर पाप का आचरण करते हैं? रजोगुण से उत्पन्न काम और क्रोध, जो राग द्वेष के पूरक, ज्ञानियों के निरंतर बैरी, मन बुद्धि इंद्रिय इसके वास स्थान है। और उसके लिए अपनी इंद्रियों को संयम में लाओ। और संयम में भी कैसे लाना है? ज्ञान विज्ञान से, समझ और विवेक के साथ उसको आचरण में ले आओ, तब पाप कर्म से तुम मुक्त हो जाओगे। कितना सुंदर जवाब। आज दुनिया में कई बार लोग मनुष्य से भी ऐसे सवाल पूछते हैं, लेकिन इतना सुंदर सटीक जवाब कोई नहीं दे पाते हैं। गीता भी हमने कई बार पढ़ी होगी, परंतु ये भावार्थ को कभी समझ नहीं पाते हैं। और फिर आगे भगवान कहते हैं, जिस प्रकार अग्नि धुआँ को ढक लेता है, शीशे को धूल ढक लेता है, उसी प्रकार से चेतन आत्मा पर भी काम के विभिन्न अवस्थाओं का लेप चढ़ जाता है। इसकी तृप्ति कभी नहीं होती है और वह सदैव आग की तरह दहकती रहती है। अतः स्वयं को इंद्रियातीत आत्मनिश्चय कर। मैं आत्मा सर्वश्रेष्ठ हूँ, इंद्रियों का मालिक हूँ। तो स्वयं को इंद्रियातीत आत्मनिश्चय करके व्यक्ति को चाहिए कि वह अपने मन को आध्यात्मिक पुरुषार्थ में लगाए, क्योंकि इस आध्यात्मिक शक्ति के द्वारा ही वह सदा अतृप्त रहने वाली काम वासना रूपी शत्रु को जीत सकता है। ये विधि भगवान ने बताई कि जितना हो सके इंद्रियों का मालिक बन करके अपने मन को आध्यात्मिक पुरुषार्थ में लगाओ।